साथियों, आप सभी जानते हैं कि 22 जनवरी को आयोध्या में बव्य राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा का आयोजन है। ये कोटी कोटी लोगों के लिए आस्ता और भक्ती से भरे पल है। मैं भी प्राण प्रतिष्ठा से पहले जो अनुस्ठान होते हैं उनके यम नियमों का पालन कर रहा हूँ। बीते दुनों मुझे अनेक मंदिरों में दर्शन और वहां सफाई करने का सोभागे मिला है। मेरा केरला के आप सभी कारकरताओं से भी आगर हैं कि आप अपने अपने गाउं, शहर, बूत पर मंदिरों में स्वच्चता अभियान चलाएं। 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्टा एउद्या में होगी, लेकिन स्री राम जोती उस दिन शाम को देश के घर घर में जलेगी, हर मंदिर में जलेगी। केरला तो वो राज्य है, जो अपना पूरा एक महिना रामायन को समर्पित करता है। यहां रामायन मासम मनाया जाता है। केरला में भी पूरे सजभाव के साथ स्री राम जोती जले, यह संदेश आपको अपने ख्षेत्र में हर घर में पहुचाना है। और पक्का करना है कि हर घर में शाम को राम जोती जले। मैं केरल की जन्ता के सामर्था को जानता हूं। देश के उजवल भविश्च के लिए काम करने का केरल के लोगों का मिजाद भी जानता हूं। मेरा उन पर बहुत भरोसा है। वैसे ही मुझे केरला के हर कारकरता पर उतना ही भरोसा है। आप चुनोतियों से तब करके निकले हुए कार कारता है इसलिए केरला की जनता का बरोचा जीतने में आप जरूर सफल होंगे और मैं फिर एक बार संगर्ठन की शक्तियों प्रणाम करते हुए आप सब को बहुत बहुत सुब कामनाई देता हूँ झाल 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 झाल